नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 4 April 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लो, यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी और यूपीएससी से रिलेटेड जो भी मटेरियल है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला आर्टिकल डिस्कस नहीं करेंगे, पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा है, पॉलिटिक्स हमारे लिए एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होती नहीं है। तो चलते हैं पहले आर्टिकल की ओर। पहला हमारा आर्टिकल है सी विजिल सिटीजन ऐप के बारे में। न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ देखेंगे नहीं क्योंकि न्यूज़ बहुत महत्वपूर्ण है नहीं, एग्जाम के लिए न्यूज़ काम की नहीं होती, उस न्यूज़ को हम डिस्कस करते नहीं है। तो चलते हैं हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। सी विजिल सिटीजन ऐप है क्या? यूपीएससी क्या क्वेश्चन क्वेश्चन पूछ सकती है, इसके एम के बारे में क्वेश्चन पूछ सकती है कि इसके उद्देश्य क्या है, इसे किसने डेवलप किया है, काम क्या करती है और फ़ायदा क्या होगा। इन तीन चार चीज़ों पर यूपीएससी क्वेश्चन पूछेगी इस सी विजिल ऐप के बारे में। कोई भी ऐप हो, जो भी आपको न्यूज़ में रखे, कहीं भी आप पढ़ रहे हो, ऐप हो, कोई सॉफ्टवेयर हो, कोई प्लेटफॉर्म हो, ऐसी कोई चीज़ रिलीज होती है, कोई लॉन्च होती है, तो उसका सिंपल सा होता है यूपीएससी ज़्यादा इन पे क्वेश्चन पूछेगी नहीं, क्वेश्चन यही पूछेगी किसने किया है, काम क्या करता है, एम क्या है। तीन चार चीज़ें आपको पता है तो आप यूपीएससी का क्वेश्चन टैकल कर सकते हो। प्रीलिम में, इस, में इसकी उपयोगिता ज़्यादा होती, मेंस में ऐसे क्वेश्चन पूछे नहीं जाते हैं, ठीक है। डायरेक्ट मेंस में ऐसे क्वेश्चन कभी नहीं पूछे जाएंगे। आप एग्जाम्पल के थ्रू यूज़ कर सकते हो, बट डायरेक्ट क्वेश्चन आते नहीं है। तो बात करें सी विजिल ऐप के बारे में, क्या काम करेगी, इसका उद्देश्य क्या है। देखो अभी क्या लगा हुआ है, अभी लगी हुई आचार संहिता, चुनाव से पहले मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट या आचार संहिता लगी होती है। इसमें क्या होता है, इसमें कोई भी पॉलिटिकल पार्टी कुछ चीज़ें नहीं कर सकती। क्या चीज़ें नहीं कर सकती है? किसी को पैसे नहीं दे सकती है वोट खरीदने के लिए, किसी को लीकर नहीं, शराब नहीं बांट सकती है, फ्रेब नहीं कर सकती है, पेड न्यूज़ नहीं चला सकती है, कि कम्युनल मतलब जो हेट स्पीच होती है ना, कम्युनल हेट स्पीच, धर्म से संबंधित वैसी स्पीच नहीं दे सकती है, ऐसी सारी सारी चीज़ें नहीं कर सकती है। बट कई सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज होती है, जो इंडिविजुअल कैंडिडेट कैंडिडेट होते हैं, वो इस प्रकार के काम करते हैं। तो इन सबको रोकने के लिए हमारा जो चुनाव आयोग है, इलेक्शन कमीशन है, वो एक ऐप लेके आया। अब ये ऐप क्या करेगा, अगर किसी भी व्यक्ति को, कोई इंडिविजुअल है, कोई व्यक्ति है, उसको लगता है, जैसे आप ही मान लो खुद को, आपको लगता है कि आपके आसपास में ये सारी चीज़ें हो रही है, तो आप क्या करोगे, एक वीडियो बनाओगे और इस वीडियो को इस ऐप पर लॉन्च कर दो, मतलब रिलीज कर दोगे या फिर इसे भेज दोगे, इस ऐप पर भेज दोगे। अब इस ऐप पे आप वीडियो भेजोगे तो ये जो वीडियो है आपका, ये इनके सर्वर में जाएगा, तो इनके आप जो भी आपका नज़दीकी जिला होगा, डिस्ट्रिक्ट होगा, वहाँ पर ये जाएगा। अब ये डिस्ट्रिक्ट से एक संपर्क जाएगा, इनकी गाड़ी खड़ी होगी जो आपके आसपास के एरिया में जहाँ पे होगी वहाँ पर जाएगा। पंद्रह मिनट में ये गाड़ी के पास चला जाएगा और ये गाड़ी आपके पास आएगी, जहाँ पर आपकी जीपीएस, आप वीडियो भेजोगे तो आपकी जीपीएस साथ में जाएगी, आपकी लोकेशन साथ में जाएगी। ये वहाँ पर आएगी, पता लगाएगी क्या चीज़ें चल रही थी, किस प्रकार की धांधली चल रही थी, क्या गलत काम चल रहा था, तो उस पर एक्शन लिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन के अकॉर्डिंग ये एक्शन है वो सौ मिनट के अंदर अंदर लिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने अभी एक रिपोर्ट रिपोर्ट भी दी गई थी, ये देखो न्यूज़ में भी यही था कि इस पर सेवेंटी नाइन थाउजेंड जो केसेस है वो दर्ज किए गए थे, रिपोर्टें दर्ज की गई थी, शिकायतें, उसमें से है ना 98 सॉरी 89% जो शिकायतें हैं उनका समाधान है 100 मिनट से कम टाइम में हुआ है। तो इसका इलेक्शन कमीशन का कहना है 100 मिनट में ये समाधान हो जाता है। तो ये बताया गया है सी विजिल ऐप के बारे में। तो इसमें क्या होता है, लोगों को जागरूक किया जाता है। आचार संहिता के दौरान जो भी उल्लंघन होता है आचार संहिता का, उसे उल्लंघन को रोकने के लिए लोगों को जागरूक किया जाता है, नागरिकों को सक्षम बनाया जाता है, नागरिकों को शिकायत करना ईजी हो जाता है, इसलिए नागरिकों को सक्षम बनाया जाता है, कैपेबल बनाया जाता है कि जहां पर आचार संहिता का उल्लंघन हो आप शिकायत करो। तो शिकायत करने के लिए, लोगों को शिकायत करने के लिए कैपेबल बनाया जाता है, सक्षम बनाया जाता है, यही उसका उद्देश्य है। किसने बनाया है? इलेक्शन कमीशन में। क्या काम करेगा वो? 100 मिनट में आपका जो भी शिकायत होगी उसका समाधान करने का काम किया जाएगा। किस प्रकार से होगा वो प्रोसेस आपको याद रखने की जरूरत नहीं, बट हमने देख ही लिया है। महत्व क्या होगा, इससे ट्रांसपेरेंसी आएगी, पारदर्शिता आएगी, ठीक है। आचार संहिता का कहाँ उल्लंघन होता है उसे रोका जाएगा, हमारा जो लोकतंत्र है उसे बचाया जाएगा। लोकतंत्र को किस प्रकार से बचाया जाएगा? लोकतंत्र की नींव है कि चुनाव है फ्री एंड फेयर हो, तो इसे बचाया जाएगा। तो इस प्रकार के फायदे सी विजिल ऐप के थ्रू होंगे। तो ये हमने देख लिया सी विजिल ऐप के बारे में। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो एफपीआई के बारे में, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के बारे में। क्यों न्यूज़ में? न्यूज़ में इसीलिए है, कॉन्टेक्स्ट यही है कि अभी एफपीआई के थ्रू भारत में ना काफ़ी पैसे देखने को मिले, एफपीआई का फ्लो है भारत में बहुत ज़्यादा देखने को मिला है, इसलिए न्यूज़ में कितना हुआ है क्या हुआ है ये आपको देखने की जरूरत नहीं, याद रखने की जरूरत नहीं है। ये मंथली बेस से डेटा होता है, इनको यूपीएससी क्वेश्चन पूछती नहीं है क्योंकि ये चेंज होता रहता है, तो यूपीएससी ऐसी चीज़ें कम पूछती है, ऐसी चीज़ें अवॉइड बहुत ज़्यादा करती है यूपीएससी। आपको क्या पता होना चाहिए एफपीआई क्या होता है, एफडीआई क्या होता है, इन दोनों में अंतर क्या है, ऐसी चीज़ें यूपीएससी ज़्यादा पूछती है। इसके एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि एचडीआर है, जीडीआर है, बॉन्ड है, म्यूचुअल फंड है, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड है, स्टॉक है, ये सारे इसके एग्जाम्पल है, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो पहले बात कर लेते हैं हम एफपीआई के बारे में। एफपीआई फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट इसे कहा जाता है, हिंदी मीडियम विदेशी पोर्टफोलियो निवेश कहा जाता है। किसी भी बाहरी व्यक्ति को भारत की किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना है, बट इसे इन्वेस्ट है ना, एक तो ज़्यादा समय के लिए नहीं करना है कि भाई मैं कभी भी निकाल सकूँ मेरे पैसे, दूसरा इसे क्या करना है, इसके जो शेयर तो खरीदने हैं बट इसकी जो मैनेजमेंट किस प्रकार सा होता है, जो इनकी बोर्ड की मीटिंग होती है, उन सब चीज़ों में नहीं पड़ना है मेरे को, इन सब पचड़ों में पड़ना नहीं, मेरे को ओनली फ़ायदा कमाना है और वापस चलना है। तो फॉरेन की कोई व्यक्ति है, मान लो ट्रंप जी है, ट्रंप जी को अंबानी जी की कंपनी में इन्वेस्ट करना है, कम समय के लिए करना है, प्रॉफिट लेके वापस चला जाना है, तो वो क्या करेंगे, एफपीआई के थ्रू पैसे डालेंगे। फॉरेन भारत की जो कंपनी है अंबानी जी की, इसमें पैसे डालेंगे और तुरंत इनको लगा इनका फायदा हुआ है, अपने पैसे निकाल के चले जाएंगे। तो एफपीआई के थ्रू कुछ समय के लिए डालेंगे, तुरंत अपने पैसे लेके चले जाएंगे। अब हम एफपीआई और एफडीआई के बारे में एक बार अंतर भी देख लेते हैं। अंतर देखने के पहले होता क्या है, यहाँ पर एक होता है balance of payment. Balance payment क्या होता है, भुगतान संतुलन। इसमें क्या होता है, तो बैलेंस ऑफ पेमेंट यानी कि भुगतान संतुलन होता है। इसमें क्या होता है, कोई देश है उसमें कितने पैसे आ रहे हैं, कितने पैसे जा रहे हैं, ये अलग अलग थ्रू पैसे आते हैं, ये सारी चीज़ें इनके थ्रू आते हैं। तो उनका बाद में लास्ट क्या निकलता है, जैसे एक कोई कंट्री भारत है, उसमें सौ रुपये सौ रुपये है, सौ में से पचास गए पचास आए, है ना, पचास गए पचास गए, तो पचास हो गया भुगतान संतुलन। ये प्लस माइनस में हो सकता है, प्लस में है तो अच्छी चीज़ है और माइनस में है तो ख़राब चीज़ है। ये भुगतान संतुलन होता है, इसमें अलग अलग होता है। एक होता है करंट यानी चालू खाता, एक होता है कैपिटल यानी पूंजी खाता। चालू खाते में क्या होता है, विजिबल इनविजिबल, इनके थ्रू। जैसे चालू खाते में कैसे पैसे आते हैं, आपके देश से क्या क्या इंपोर्ट हो रहा है, क्रूड ऑयल है, कार्स है, मोबाइल है, कंप्यूटर, ये सारी चीज़ें आ रही जा रही है। फिर इनविजिबल में क्या होता है, जो दिखता नहीं है उसे इनविजिबल कहा जाता है। सर्विस है दिखती नहीं है, इनकम है, प्रॉफिट, इंटरेस्ट, डिविडेंड, प्रॉफिट आपकी कोई कंपनी बाहर प्रॉफिट कर रही है, इंटरेस्ट ब्याज आ रहा है, डिविडेंड लाभ आ रहा है। फिर ट्रांसफर, रेमिटेंस आ रहा है, डोनेशन आ रहा है, गिफ्ट। रेमिटेंस क्या होते हैं, भारतीय लोग जो बाहर कर काम कर रहे हैं वो अपना जो रेमिटेंस बाहर भेजते हैं, मतलब भारत के लोग हैं वो दुबई में काम कर रहे हैं, कहीं वो अमेरिका में काम कर रहे हैं, वो अपने पैसे भारत में भेजेंगे, उसे रेमिटेंस कहा जाता है। डोनेशन गिफ्ट देना, अनुदान देना, और गिफ्ट और डोनेशन थोड़ा अलग है। डोनेशन एनजीओ वगैरह को दिया जाता है, गिफ्ट है वो किसी को भी दिया जा सकता है। तो ये हो गया डोनेशन हो गया, और ये ट्रांसफर हो गया, ठीक है, ये चालू खाते में आ जाता है। फिर कैपिटल खाते में क्या क्या आता है, पूंजी खाते में इन्वेस्टमेंट है, लोन है और बैंक है। फिर इन्वेस्टमेंट में आता है F D I, F P I. तो एफ पी आई है वो कैपिटल खाते में इन्वेस्टमेंट का पार्ट है। तो ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। यूपीएससी क्वेश्चन पूछेगी इनविजिबल किसका पार्ट है, एफडीआई किसका पार्ट है, तो ये सारी चीज़ें पता होना चाहिए, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। तो एफपीआई है वो इन्वेस्टमेंट कैपिटल खाते का, यानी कि बैलेंस ऑफ पेमेंट में कैपिटल इन्वेस्टमेंट का पार्ट है एफपीआई। अब हम एफपीआई और एफडीआई में अंतर देख लेते हैं। यहाँ पर एफपीआई और एफडीआई, एफडीआई का मतलब होता है डायरेक्ट फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यानी कि विदेशी प्रत्यक्ष निवेश, डायरेक्ट रुपए निवेश हो रहा है और पोर्टफोलियो में हो रहा है। इसमें क्या होता है, मुख्यतः ज़्यादातर यूजुअली ये दस परसेंट से ज़्यादा होता है और ये दस परसेंट से कम होता है। यूजुअली बात कर रहा हूँ, ज़्यादातर मोस्ट ऑफ केस में ऐसा होता है। ये लिस्टेड कंपनी में होता है और अनलिस्टेड दोनों, मतलब लिस्टेड कंपनी ऐसी होती है जो शेयर मार्केट में लिस्ट हो, अनलिस्टेड कंपनी ऐसी हो जो शेयर मार्केट में लिस्ट नहीं हो, ठीक है, शेयर मार्केट में उसे लिस्ट नहीं किया गया, उसके आप शेयर नहीं खरीद सकते हो, वो अनलिस्टेड होती है। तो एफडीआई इन दोनों में हो सकता है। और अनलिस्ट जो एफपीआई है ओनली लिस्टेड कंपनी, जो शेयर मार्केट में लिस्टेड है उसमें ही एफपीआई आ सकती है। ओनरशिप की बात करो तो आप है ना एफडीआई के थ्रू भी शेयर खरीद रहे हो, यानी ओनर बन रहे हो, एफपीआई के थ्रू भी शेयर खरीद रहे हो, यानी कि ओनर बन रहे हो, किसी कंपनी के शेयर खरीदोगे तो ओनर बनोगे। बट एफडीआई में है ना आपका टारगेट होता है मैनेजमेंट करना। एफडीआई के थ्रू कोई पैसे लगाएगा तो वो मैनेज भी करेगा कंपनी के, बोर्ड ऑफ जो बैठक होती है ना, बोर्ड की बैठकें होती है उसमें भी बैठेगा। एफपीआई में वो बैठकों में नहीं बैठेगा, उसका मैनेजमेंट का टारगेट नहीं होता, उसका टारगेट होता है ओनली पैसे कमाना, लाभ कमाना, कंपनी को जो लाभ हुआ वो लाभ कमाए, भाग जाना। फिर एफडीआई में क्या होता है, एफडीआई में होता है वो इन्वेस्टर होता है, वो लॉन्ग टर्म के लिए अप्रोच करता है, उसका ज़्यादातर टारगेट होता है लॉन्ग टर्म तक टिके रहना और पैसे कमाना। एफपीआई होता है वो जनरली शॉर्ट टर्म के लिए होते हैं, जनरली बात हो रही, जनरली ये शॉर्ट टर्म ऐसा लिखा आएगा FPI ओनली शॉर्ट टर्म के लिए होती तो गलत हो जाएगा, जनरली शॉर्ट टर्म के लिए होता है, ठीक है। इसमें ये तो वॉलेटाइल कम होता है क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए होता है तो बार बार आना जाना नहीं होता है। ये हाईली वॉलेटाइज होता है, इसलिए हॉट मनी भी कहा जाता है। हॉट मनी क्या होती है? तुरंत आई पैसे तुरंत वापस चलेगी, तो ऐसे ऐसे चलता है, उसे हॉट मनी कहा जाता है। तो एफपीआई होता है हाईली वॉलेटाइल होता है, आज अमेरिका में कल चाइना में, ये ऐसी लाभ देखते भागते रहते हैं। ये होते हैं डिसीजन मेकिंग करते हैं कंपनी में, ये डिसीजन वगैरह से मतलब होता ही नहीं इनको। इनमें क्या होता है, अगर आप किसी में इन्वेस्ट करो तो आपके पास एसेट आ जाती है, मशीनरी आ जाती है उस कंपनी के, इसमें खाली स्टॉक आते हैं, एसेट आते हैं, इसमें मशीनें वगैरह नहीं आती है। तो ये चीज़ें एफडीआई और एफपीआई में अंतर है। अब एफपीआई के थ्रू कोई भी कंपनी है वो भारत में इन्वेस्ट कर रही है तो वो क्या देख के करती है, एक तो वो लाभ देखने के, उसको प्रॉफिट कितना होता है, इसके फायदे क्या है। अगर कोई भी एफडीआई आ रही हो, एफपीआई आ रही हो, देश की इकोनॉमी के लिए तो दोनों जरूरी है। एफपीआई आएगी, पैसे आएगा कंपनी में, कंपनी ग्रोथ होगी, कंपनी की ग्रोथ होगी तो कंपनी है जॉब क्रिएट करेगी, तो इकोनॉमी के लिए बेहतर है। तो एफपीआई हो चाहे एफडीआई हो, दोनों ग्रोथ के लिए बेहतर है, दोनों जॉब के लिए बेहतर है, दोनों इकोनॉमी के लिए बेहतर है। फायदे क्या है? फायदे यही है कि एफपीआई है वो वॉलेटाइल है, तो मतलब तुरंत आप पैसे निकाल सकते हो, आपको लगा आपके लाभ हुआ आप लाभ लेके जा सकते हो। हाईली वॉलेटाइल है और हाईली लिक्विड है। लिक्विड मतलब ये तरल है, तरल का मतलब क्या है, इसको पैसों में कन्वर्ट, जो लिक्विड ज़्यादातर वही होता है जो तुरंत पैसों में कन्वर्ट हो जाए। सोना लिक्विड है, हाँ सोने को आप तुरंत पैसों में कन्वर्ट कर सकते हो, पैसे खुद वो तो लिक्विड है ही। तो ऐसी चीज़ें लिक्विड वही होती है जो आप तुरंत पैसों में कन्वर्ट कर सकते हो। तो एफपीआई है वो लिक्विडिटी इसकी ज़्यादा है, यानी कि तरलता इसमें ज़्यादा है, इसे तुरंत आप पैसे दे के निकाल भी सकते हो। तो ये एफपीआई के फायदे हैं। अब एफपीआई और एफडीआई के बारे में तो हम देख लिया, अब हम देख लेते हैं ऋण यानी कि डेब्ट और इक्विटी, इन दोनों में अंतर देख लेते हैं। ऋण और इक्विटी में अंतर क्या है, यानी डेब्ट और इक्विटी में अंतर क्या है। ऋण होता है उसे एक लोन के रूप में दिया जाता है, आप किसी कंपनी को लोन दे रहे हो, इसका मतलब आप किसी को डेब्ट दे रहे हो, ऋण दे रहे हो। इक्विटी उसके शेयर खरीद रहे हो। इक्विटी में अगर कंपनी को फायदा होगा तो आपको फायदा होगा, कंपनी को लॉस होगा तो आपको लॉस होगा। लेकिन जो इक्विटी होता है इसमें तो ये ऋण होता है ना डेब्ट, उसमें कंपनी के फायदे नुकसान से आपको फर्क नहीं पड़ता है। ऋण में ओनली आपको अपने जो भी आपको इंटरेस्ट है उससे फर्क पड़ता है। अगर आपका इंटरेस्ट दस परसेंट है तो आपको दस परसेंट इंटरेस्ट मिल जाएगा, कंपनी चाहे घाटे में जाए फायदे जाए, उससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। बट जो इक्विटी है उसमें नहीं है, इक्विटी कंपनी को जितना लाभ होगा इतना आपको लाभ होगा। तो इक्विटी लाभ में होता है, कंपनी को ज़्यादा लाभ तो आपको ज़्यादा लाभ, कंपनी को लॉस तो आपको लॉस। बट ऋण में ऐसा कुछ नहीं होता है। अब कंपनी का अगर कंपनी है डूब गई, बैंकरप्ट हो गई है, उसका लिक्विडेशन हो रहा है, यानी कि उसको बेच रहे हैं, तो उसमें पहले है ना आपने किसी को ऋण दिया है तो उसमें आपको पैसे मिलेंगे, बाद में किसी को मिलेंगे, बाद में उसको मिलेंगे जिसने इक्विटी दी थी। यानी कि ऋण वाले हैं ना जिसने डेब्ट दिए थे वो ज़्यादा सिक्योर है। जोखिम की बात करते हैं, रिस्क की बात करते हैं, तो ऋण में यानी डेब्ट में जोखिम कम होता है, इक्विटी में जोखिम ज़्यादा होता है, क्योंकि कंपनी डूबी तो पैसे भी आपको बाद में मिलेंगे, पहले किसको मिलेंगे, डेब्ट वाले को मिलेंगे। तो ये दोनों में अंतर भी है और ये आपने देख लिया। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है एफसीआरए के बारे में।
एफसीआरए क्या है, पहले तो न्यूज़ में क्यों है? होम मिनिस्ट्री ने, गृह मंत्रालय ने एफसीआरए की जो रेगुलेशंस की डेट थी, जो रजिस्ट्रेशन की डेट थी, उसे आगे बढ़ा दिया गया, क्योंकि इसमें केस बहुत ज़्यादा थे, पेंडिंग थी, तो उसकी रजिस्ट्रेशन की डेट आगे बढ़ा दी। एफसीआरए क्या होता है? एफसीआर देखो न्यूज़ तो महत्वपूर्ण है नहीं। एफसीआरए के बाद बात करें तो foreign contribution regulation act, foreign यानी विदेशी, कंट्रीब्यूशन यानी योगदान, रेगुलेशन यानी नियम करना और एक्ट यानी अधिनियम, विदेशी योगदान रेगुलेशन यानी नियमन अधिनियम अधिनियम। अब इससे आप क्या समझोगे, विदेशों से आने वाले योगदान किसके रूप में आता है? धन के रूप में, पैसों के रूप में। उसको क्या करना है? नियमित करना है, रेगुलेशन करना है, उससे संबंधित कोई अधिनियम बनाया गया है। नाम से समझ में आ गया, विदेश से आने वाले जो कंट्रीब्यूशन योगदान होता है उसको रेगुलेट करने के लिए एक अधिनियम बनाया गया जिसे एफसीआरए एक्ट कहा जाता है। क्यों लाया गया था इसे? इसे लाया गया था 1976, 1976 में लाया गया था। उस टाइम के गवर्नमेंट को लगा कि बाहर की जो ताकत है, बाहर के जो देश है, वो भारत के जो इंटरनल पॉलिटिक्स है उसमें पैसों के थ्रू जो एनजीओ वगैरह है, जो भी विपक्षी दल है, उनको पैसे दे रहे हैं ताकि भारत की जो स्थिति है, इंटीग्रिटी है, सोवरेनिटी है, उसे वायलेट कर सके, भारत को पूरी तरह से तोड़ा जा सके। इसके लिए बार बार आंदोलन, धरने, प्रदर्शन वगैरह करवाए जा रहे। किसको लगा? उस टाइम की गवर्नमेंट को लगा, ठीक है। इसके लिए लेके आई एफसीआरए एक्ट लेके आए थे। इससे क्या होगा, बाहर की जो भी कंपनियां हैं, बाहर की जो भी ताकतें हैं, जो भी मान लो कोई भी व्हाटएवर, वो अगर भारत में पैसे किसी को हेल्प करने के लिए, योगदान के लिए दे रहे हैं, एज ए डोनेशन किसी भी तरीके से दे रहे हैं, तो आपको पहले है ना आपका एक एफसीआरए अकाउंट खोलना होगा भारत में, ठीक है। उस जो जैसे मेरे को डोनेशन चाहिए तो मैं मेरा एफसीआरए अकाउंट खोलूंगा। बाद में जो कोई भी बाहर की कंपनी है, कोई भी बाहर का व्यक्ति है, अगर वो मेरे को हेल्प देना चाहता है तो उस अकाउंट में देगा, उसका पूरा रेगुलेशंस होगा, गवर्नमेंट की अप्रूवल होगी, गवर्नमेंट की निगरानी होगी, तो ये पूरा एफसीआरए में होता है। मतलब बाहर का कोई भी व्यक्ति अगर गवर्नमेंट किसी भी भारतीय को पैसे देना चाहता है तो कुछ प्रोसेस के थ्रू गुजरना चाहिए। अब एफसीआरए एक्ट में भी कहा गया है कि बाहरी व्यक्ति है ना, कुछ एंटिटीज को पैसे नहीं दे सकता। किस किस को नहीं दे सकता है? जैसे कि मीडिया का प्रसारण करने वाली जो कंपनी है उनको नहीं दे सकता है, साथ ही साथ में जो चुनाव में लड़ रहा है कैंडिडेट उसको नहीं दिया जा सकता है, जुडिशरी जो पर्सन होता है, जुडिशियल पर्सन उनको नहीं दिया जा सकता, गवर्नमेंट जो पर्सन होते हैं उनको नहीं दिया, गवर्नमेंट सर्वेंट को नहीं दिया जा सकता है, जो पार्टी लड़ रही है चुनाव उनको नहीं दिया जा सकता है, एमएलए एमपीज वगैरह होते हैं उनको नहीं दिया जा सकता। इन सब व्यक्तियों को क्यों नहीं दिया जा सकता? Because अगर किसी एमएलए एमपी को दिया जा रहा है तो उनसे अपने पक्ष में काम करवाए जा सकते हैं, तो ये देश के लिए नुकसानदायक हो सकता है। जज को दिया जा रहा है तो उसकी जो भी वो निष्पक्ष निर्णय देगा वो नहीं देगा, तो ये भी देश के लिए नुकसानदायक हो सकता है। मीडिया को देगा तो मीडिया बिक जाएगी, दो देश विरोधी बातें करेगी तो वो भी नुकसानदायक है। तो इन सब चीज़ों के लिए इन लोगों को विदेशी धन नहीं दिया जा सकता। साफ साफ मना किया गया है। किसमें मना किया गया? एफसीआरए अधिनियम में किया गया। एफसीआरए अधिनियम का मतलब समझ लो, बाहर से आने वाले पैसों को नियंत्रित करने के लिए आपको एक अकाउंट खोलना पड़ता है, आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। कैसे करना पड़ेगा? एक बैंक में जाओ, वहाँ पे एक अकाउंट खोलो, फिर रजिस्ट्रेशन करवाओ कि मेरे को बाहर से पैसे आएंगे। ये रजिस्ट्रेशन होता है, ये पाँच साल के लिए होता है। जैसे आपने एक लाइसेंस लिया, कुछ टाइम के बाद में आपको लाइसेंस रिव्यू करवाना पड़ता है, लाइसेंस रिव्यू करवाना पड़ता है, ड्राइविंग लाइसेंस रिन्यू करवाना पड़ता है। सेम वैसे ही आपको जो एफ सी आर ए का वो रजिस्ट्रेशन होता है वो पाँच साल बाद में रिन्यू करवाना पड़ता है। एक साल आपने ले लिया, एक बार ले लिया, फिर पाँच साल बाद में जाके रिन्यू करो, भाई मैं पैसे आ रहे हैं मेरे, इसे इस प्रकार से आएंगे, तो आपको आधार कार्ड लेके जाके जाना है और फिर से आप इसे रिन्यू करवा सकते हो। रिन्यू कैसे करवाओगे? आधार कार्ड से करवाओगे। पहले अलग अलग होता है, लेकिन अब आधार कार्ड से इसे रिन्यू करवा सकते हो। पाँच साल के लिए वैध होता है। पैसे आएंगे सारे, निगरानी रखी जाएगी। और इसमें समय समय पर कुछ संशोधन भी हुआ था, जैसे लास्ट संशोधन हुआ था दो हज़ार बीस में, इसमें कुछ नियम डाले गए थे। इसमें क्या नियम डाले गए दो हज़ार बीस में? दो हज़ार बीस में ये नियम डाले गए थे कि कोई भी कंपनी है, सबसे पहले, पहले क्या था, एक लाख से ज़्यादा रुपए लेती है, अगर बाहर से डोनेशन आता है तो उसको है ना गवर्नमेंट से अप्रूवल लेना होता है कि मेरे पास है ना एक लाख से बाहर से, एक लाख से ज़्यादा है वो बाहर से पैसे आ रहे हैं तो मैं अप्रूवल दे दो मेरे को। अब क्या कर दिया गवर्नमेंट ने, दस लाख तक है ना आप बिना अप्रूवल के ले सकते हो, दस लाख तक ले सकते हो। पहले एक लाख सीमा थी, अब इसे लिमिट को बढ़ाकर दस लाख कर दिया है। इसका बेनिफिट ये है कि कोई भी एनजीओ वगैरह वो दस लाख तक रुपए ले सकता है बिना गवर्नमेंट के अप्रूवल के। तो ये पहला परिवर्तन किया गया था। दूसरा, विदेशी जो भी बाहर से फंड आ रहा है, ठीक है, वो कहाँ आएगा? दिल्ली में आपको एक F C R A account खोलना पड़ेगा। दिल्ली में एस बी आई की एक ब्रांच है, उसमें ही आपको अकाउंट खोलना, उसमें ही ओनली एस बी आई की दिल्ली में ब्रांच है, वहीं पर आपको अकाउंट खोलना है और वहीं पे जाके है ना आप अपने पैसे ले सकते हो, ओनली इसी ब्रांच में। क्यों? कि इसको रेगुलेट करना ईजी हो जाता है, इसलिए दिल्ली की इसी ब्रांच में ये चेंज है, ये भी दो हज़ार बीस में किया गया। साथ ही साथ में आपको पंजीकरण करवाना पड़ेगा, पंजीकरण करवाने के बाद में आपको आधार कार्ड वगैरह लेकर जाना है। साथ ही साथ में एफ सी आर ए का अकाउंट है वो मेरे नाम पर है, तो मैं किसी और के नाम पर ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, क्योंकि ऐसे ट्रांसफ़र होगा तो कोई और वही घोटाले कर लेगा। फिर एफ सी आर ए का अकाउंट है ना, एक व्यक्ति के नाम पर एक ही अकाउंट होगा, वो एक नाम पे दो चार दस अकाउंट नहीं खोल सकता है। फिर कोई भी व्यक्ति है उसको एफ सी आर ए का अकाउंट खोलना है तो उसके पास में भारतीय पासपोर्ट वगैरह होना चाहिए। अगर बिना पासपोर्ट नहीं है तो वो ना तो पैसे दे सकता है ना वो अकाउंट खोल सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं वो आपके पास में होनी चाहिए, तभी आप F C R A account खोल सकते हो। ये संशोधन है वो दो हज़ार बीस में किए गए थे। तो इसके थ्रू साथ ही साथ में अगर आप कुछ गलत काम करते हो तो आपको एक सौ बीस अस्सी दिन के लिए, वन एट्टी डेज के लिए जो आपकी कंपनी है उसको निलंबित किया जा सकता है, सस्पेंड किया जा सकता है और इसको एक सौ अस्सी दिन के लिए बढ़ाया भी जा सकता है। ये पूरा किसमें, ये पूरा इसमें वर्णन दिया गया। फिर कितने परसेंट कम कर सकते हो, ये तो सारी चीज़ें आपको याद रखने की जरूरत नहीं। तो ये एफ सी आर ए के अकाउंट के बारे में था। F C R A simple सी चीज़ है, विदेश से जो आने वाला धन है, पैसे हैं, उसको रेगुलेट करना है। क्यों रेगुलेट करना है? ताकि देश में नुकसान ना हो जाए। आप थोड़ा बहुत भी माइंड लगाओगे तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा। बस इतना ध्यान रखना है, विदेश से आने वाला धन है उसको रेगुलेट करने के लिए एक्ट लाया गया है। फिर कितने रेगुलेट कर सकते हो, कौन कौन कर सकता है, कौन कौन नहीं ले सकता है, वो थोड़ी सी चीज़ आपको याद होनी चाहिए। तो आपको इससे सामने आने वाला प्रीलिम में क्वेश्चन आएगा, मेंस में ज़्यादातर आने की संभावना कम है, तो आप इतना करोगे तो प्रीलिम का क्वेश्चन हैंडल कर लोगे। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है आर्कटिक सरकम पोलर धारा के बारे में, आर्कटिक सरकम पोलर धारा के बारे में या करंट के बारे में। सबसे पहले न्यूज़ में क्यों है, न्यूज़ महत्वपूर्ण है नहीं, इसकी कुछ रिसर्च वगैरह की गई है तो इससे संबंधित है। हम बात कर लेते हैं ओशियन करंट होती क्या है, ओशियन करंट क्या होती है, आपने नाम सुना होगा ओशियन करंट। ओशियन करंट होती है जो कि विंड के थ्रू, ऊपर जो विंड चलती है इसके थ्रू ओशियन के ऊपर करंट चलती है। ये करंट क्या करती है, जो हमारा ग्लोबल टेम्परेचर है, जो हमारा पूरा ओशियन का टेम्परेचर है, इसको डिस्ट्रीब्यूट करती है। कैसे डिस्ट्रीब्यूट करती है, यहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा है, यहाँ का कम है, ये जो करंट है यहाँ से यहाँ तक जाएगी तो ये गर्म करंट बन के जाएगी, यहाँ से जाके गर्म जाएगी और यहाँ जाके ये जो यहाँ का टेम्परेचर ठंडा है इसको गर्म कर देगी। तो टेम्परेचर को क्या करेगी, रीडिस्ट्रीब्यूट करेगी। ठीक है, एक जगह ज़्यादा एक जगह कम है तो उसको रीडिस्ट्रीब्यूट यानी पुनर्वितरण करेगी, तापमान का पुनर्वितरण करने का काम करेगी। क्या तापमान का फुल पुनर्वितरण होना चाहिए, इसका फायदा भी देखो, यहाँ अगर ये करंटें नहीं होती तो यहाँ हमेशा ठंडा ही होता, यहाँ है ना ये बर्फ़ पिघलता ही नहीं, तो ये यूरोप के लोगों के लिए नुकसानदायक हो सकता है। यहाँ पे है ना कभी बारिश नहीं होती। जापान के लोगों के लिए फिशिंग एक बहुत बड़ा प्रोडक्ट है, यहाँ पे फिशिंग नहीं हो सकती थी क्योंकि यहाँ पे ठंडी जो करंट आती तो यहाँ का एनवायरनमेंट ठंडा ही रहता, तो यहाँ पे फिशिंग के लिए नहीं होता। यहाँ पे गर्म करंट जाती है, यहाँ से ठंडी करंट आती है, तो यहाँ फिशिंग ग्राउंड अच्छा बन जाता है। ठीक है, हमारे जो बारिश वगैरह भी होती है वो भी इन करंट के कारण होती है। ठीक है, तो ये सारा पूरा होता है, वो जो ओशियन करंट होती है उनका ये बेनिफिट है। तो ओशियन करंट बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे ही ओशियन करंट में एक करंट है जो कि आर्कटिक रीजन में बहती है। ये करंट है ना, ऊपर का है आर्कटिक, अंटार्कटिक जो ओशियन है, ये ऊपर अंटार्कटिक ओशियन है, नीचे है southern ocean, Antarctic ocean, southern ocean, इन दोनों के बीच में एक गैप बनाती है कि ऊपर वाला और इन दोनों के बीच में अंतर पैदा करती है। ये कौन करता है, ये अंटार्कटिक ओशियन के द्वारा किया जाता है, जो सॉरी अंटार्कटिक पोलर जो करंट है इसके द्वारा किया जाता है। इसे अंटार्कटिक आर्कटिक पोलर सरकम पोलर वो कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये अंटार्कटिक रीजन में, देखो अंटार्कटिक रीजन में इसे इसे सरकम पोलर भी कहा जाता है क्योंकि पोलर के चारों ओर घूमती है। अब ये जो अंटार्कटिक जो महाद्वीप है, ठीक है, इसके चारों ओर घूमती है। ठीक है, और ये एकमात्र ऐसी करंट है जो कि पूरी पृथ्वी को कवर करती है, पूरी अर्थ को कवर करती है। ये पूरी अर्थ पे ये वेस्ट टू ईस्ट में फ्लो करती है, ऐसे फ्लो करती है, वेस्ट टू ईस्ट में फ्लो करती है। क्या काम करती है, टेम्परेचर को रीडिस्ट्रीब्यूट करने का काम करती है। इंडियन ओशन की जो भी विंड वगैरह है उसको भी प्रभावित करती है, इससे हमारा जो टेम्परेचर अच्छा रहता है, हमारे जो रेनफॉल होती है उसमें भी हेल्प करती है, तो ये उसमें भी बहुत ज़्यादा मदद करने का काम करती है। अभी जो है ना, अभी क्या हुआ, इसके टेम्परेचर में वृद्धि देखने को मिल रही है। ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, आप सबको पता होगा। ग्लोबल वार्मिंग होगी तो ये जो करंट होती है इसके टेम्परेचर में वृद्धि होगी, टेम्परेचर में वृद्धि होगी तो ये आर्कटिक रीजन, ये देखो मैप में आर्कटिक रीजन इसके चारों ओर घूमती है, तो यहाँ से टकराएगी, यहाँ का टेम्परेचर गर्म हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, ये बर्फ़ पिघलेगी, बर्फ़ पिघलेगी तो ये कहाँ जाएगी, समंदर में जाएगी, तो ओशियन का सी लेवल बढ़ जाएगा, मतलब ओशियन लेवल बढ़ जाएगा, यहाँ का जो पानी का लेवल बढ़ जाएगा, तो जो आइलैंड कंट्री है वो डूब जाएगी। तो ओशियन का लेवल बढ़ने से ये भी नुकसान है। तो ये करंट के कारण ही हो रहा सारा चीज़ें। तो यही न्यूज़ में था, हमने अभी देखा था कि यहाँ पे कुछ रिसर्च वगैरह की गई है कि इसके इतिहास ये है देखा गया है, तो जलवायु में से किस प्रकार से परिवर्तन हो रहा है, ऐसी जांच की गई है। अब ये क्या करती है, महासागरीय धारा है जो अंटार्कटिक रीजन होता है उसके चारों ओर पश्चिम से पूर्व, हमने देखा था वेस्ट टू ईस्ट में फ्लो होती है, और दक्षिणी भूमि का मतलब जो दक्षिण महासागर है ना, जो सदर्न ओशियन, उसको अलग करने का भी काम करती है। ये क्या करते हैं, पूरे अर्थ में घूमती है, पूरा अर्थ है उसको घूमने का काम करती है। और साथ ही साथ में जो पैसिफिक ओशियन है, इंडियन ओशियन है, अंटार्कटिक ओशियन है, उनको जोड़ने की काम करती है। ये एकमात्र ऐसी विंड है, एकमात्र ऐसी करंट है जो प्रशांत महासागर यानी पैसिफिक ओशियन, अटलांटिक महासागर यानी एंटार्क्टिक ओशियन, इन दोनों को जोड़ने का काम करती है, इन दोनों के साथ में मिलने का काम करती है। ये पूरी विंड को भी एक दूसरे से डिस्ट्रीब्यूट करती है और साथ ही साथ करंट होती है उसको भी डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करती है। तो इसकी बेनिफिट बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था अंटार्कटिक सर्कमपोलर धारा के बारे में। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो शिवा शक्ति पॉइंट के बारे में। क्या चीज़ है शिव शक्ति पॉइंट, ये न्यूज़ में क्यों है? एक एजेंसी है, कहाँ की है ये? ई एस ए यानी यूरोपियन स्पेस एजेंसी। इसकी एक इन्होंने एक लॉन्च किया था क्या, गिया, ठीक है। तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी इन्होंने एक गिया नाम का एक लॉन्च किया था। ये गिया ने अभी एक रिपोर्ट दी है, इसके अकॉर्डिंग एक मिल्की वे खोजी गई है, जो हमारी मिल्की वे है इसी समान इन्होंने एक पूरा ब्रह्मांड में खोजा है। इसका नाम इन्होंने शिव शक्ति रखा है। यानी कि हाल ही में जो एस्ट्रोनॉट थे उन्होंने शिव शक्ति नाम के दो तारे स्टार खोजे हैं। ये जो तारे हैं ना प्राचीन धाराओं से संबंधित, जो प्राचीन वेव्स होती है उनसे संबंधित है, जो आकाश गंगा के सबसे करीब है। और इस जो तारे भी खोजे गए हैं इससे हमारे जो मिल्की वे वगैरह है इस किस प्रकार से उनका निर्माण हुआ उसके बारे में भी पता चल सकता है। ये जो है वो 10 बिलियन मतलब 12 बिलियन अरब पुराना है, मतलब 12 अरब वर्ष पुराना है। जो अभी धारा खोजी गई काफ़ी पुरानी है, ठीक है, 12 बिलियन वर्ष पुरानी है। और ये है जो हमारा मून का वेट है उससे 10 गुना ज़्यादा मिलियन वेट ये कवर करती है, मतलब दिल्ली है इतने इसमें वेट रहता है। तो ये चलती है ना तो इसका द्रव्यमान बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। नाम रखा गया है शिव शक्ति पॉइंट रखा गया है क्योंकि शिव शक्ति है वो हिंदू माइथोलॉजी से जुड़ा हुआ है और शिवा जो उन्होंने पूरी जो अर्थ है उसको क्रिएट किया गया था, तो इसे इसका नाम शिव शक्ति पॉइंट रखा गया। ये एक वर्त यानी राउंड शेप में घूमता रहता है, वहाँ राउंड शेप में, ये देखो राउंड शेप में शिव शक्ति है ना, वैसे तो दोनों ही अलग है, मतलब इसमें भी कुछ समानता है बट पूरी तरह से नहीं कि एक दूसरे से मिले, कुछ इसमें अंतर भी देखने को मिलता है। अब हम गिया स्पेस के बारे में बात करें, गिया स्पेस ऑब्जर्वेटरी, जिसमें देखो इसे इसके बारे में पता लगा था, तो गिया स्पेस ऑब्जर्वेटरी है, ये क्या है, ये एक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी मिशन है। देखो गिया स्पेस अंतरिक्ष वेधशाला है, ये खगोलीय वेधशाला मिशन है, खगोलीय यानी एस्ट्रोनॉमिकल वेधशाला। ये क्या लक्ष्य है इसका, इसका लक्ष्य वही है मैपिंग करना। किसकी मैपिंग करना, जो हमारी आकाश गंगाएं वगैरह होती है, मिल्की वे वो होती है, गैलेक्सीज होती है, उनकी मैपिंग करना, उनके बारे में पता लगाना किस प्रकार से वहाँ पे काम कर रहा है, क्या क्या बन रहा है, क्या क्या नहीं बन रहा है, किस प्रकार से इनकी उत्पत्ति, उन सब के बारे में पता करने का काम करती है गिया स्पेस ऑब्जर्वेटरी। किसने इसे लॉन्च किया था? यूरोपियन स्पेस एजेंसी द्वारा इसे लॉन्च किया गया था, 2013 में लॉन्च किया गया था। ये L two point, L two point यानी सन है, इसके साथ में एक लेग्रेंज पॉइंट है, उस एल टू पॉइंट में इसे लॉन्च किया गया था। इसने ही अभी बात की है, वो शिव शक्ति पॉइंट के बारे में बात की है। तो ये हमारा पूरा आज का आर्टिकल था। उसके बाद में कुछ यूपीएससी के क्वेश्चन है। ये चार्जर, चार्टर एक्ट से संबंधित 2019 में पूछा गया था पी वाई क्यूज, फिर 2020 का पी वाई क्यूज है सोशल सोशल कॉस्ट से संबंधित है, इसके आंसर आप देख लेना, एक बार ट्राई जरूर करना। फिर इसके हमने डेफिनेशन दे रखा है और इसका उत्तर भी हमने दे रखा है, इसे जरूर पढ़ लेना। 2020 का ये भी क्वेश्चन है, ठीक है, गवर्नमेंट के बारे में। तो ये देखो इसके ये आंसर है, तो इसके बारे में आपको पता जरूर होना चाहिए। उसके बाद में है ये देखो नेक्स्ट जो क्वेश्चन 2021 में पूछा गया था, इसका भी हमने आंसर दे रखा है। डिमांड पुल इकोनॉमी का ये क्वेश्चन है।
और ये भी आपको कुछ क्वेश्चन है वो देख के आना है, ठीक है। और ये जो न्यूज़पेपर में एक कटिंग थी कि 19 पाकिस्तानियों को इंडियन नेवी के द्वारा रेस्क्यू करवाया गया है, तो ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है नहीं। ये मैपिंग से संबंधित काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये काफ़ी सारी चीज़ें जो न्यूज़ में रहती है, तो इसे ज़रूर देख लेना। ये इजिप्ट है, पहले तो रेड सी, रेड सी का नेबरिंग कंट्री कौन कौन सी, कौन कौन सी कंट्री से रेड सी की बाउंड्री टच होती है, तो सऊदी अरेबिया से, यमन से, जिबूती से, इरिट्रिया से, फिर सूडान से और इजिप्ट से, इन देशों से टच होती है। रेड सी है, रेड सी किससे जुड़ती है, ये हमारी स्वेज कैनाल है, इससे मेडिटेरियन सी से। ये कौन सी, गल्फ ऑफ अकाबा हो गई, ये जॉर्डन हो गया, ये सीरिया है, ये इजराइल है, ये इराक है। फिर यहाँ पर आ गया पर्सियन गल्फ आ गया है, ये कौन सा, कतर है, ये आ गया ईरान, ये गल्फ ऑफ ओमान, ये ओमान कंट्रीज है, यूएई है, सऊदी अरेबिया देख लिया, यमन देख लिया, ये जिबूती है। यहाँ पर है गल्फ ऑफ, ये गल्फ ऑफ एडन हो गया, ये बाब अल मांदब स्ट्रेट हो गया, बाब अल मांदब स्ट्रेट जो कि ये अरेबियन सी को रेड सी से जोड़ने का काम करता है, बाब अल मांदब स्ट्रेट करता है, ये जिबूती है। तो ये पूरी लोकेशन है, आपको पता होना चाहिए। ये सकोत्रा आइलैंड है जो कि यमन का है, ये भी काफ़ी न्यूज़ में रहता है, तो आपको पता होना चाहिए। यमन भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा शिप वगैरह को कवर कर दिया जाता है। तो ये लोकेशन एक बार जरूर देख लेना, अच्छे से देख लेना, क्वेश्चन इससे बनेगा, डेफिनेटली बनेगा। कौन से देश से कहाँ से गुजरते हैं, कुछ पी वाई क्यूज है, कुछ क्वेश्चन है, ये जरूर देख लेना, ताकि क्या है आपके साथ साथ में रिविजन भी होता रहेगा। फिर एफ ए टी एफ के बारे में एक आर्टिकल है, एफ ए टी एफ क्या होता है तो उसके बारे में देख लेते हैं। तो एफ ए टी एफ होता है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ठीक है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी एटीन, नाइनटीन एट्टी नाइन, उन्नीस सौ उन्नबे में इसकी स्थापना हुई थी। जी सेवन है, उसके शिखर सम्मेलन हुआ था, कहाँ हुआ था? पेरिस में, तो इसके दौरान इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर भी पेरिस फ्रांस में। भारत इसका मेंबर है, हाँ भारत इसका फुल मेंबर है, 2010 में भारत इसका मेंबर बन गया था। एफ ए टी एफ के जो ऑब्जर्वर है वो ओनली इंडोनेशिया एकमात्र देश है जो उसका ऑब्जर्वर है। एफ ए टी एफ क्या करता है? एफ ए टी एफ अलग अलग सालों में करता है, 3 सालों में इसकी बैठक होती है और ये मीटिंग करता है। मीटिंग में क्या करता है ये, जैसे कि टेरर फंडिंग होती है, ठीक है, मनी लॉन्ड्रिंग होती है, मनी लॉन्ड्रिंग होती है, इसको रोकने का काम करते हैं। कोई भी देश अगर टेरर फंडिंग कर रहा है, मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा है, टेरर यानी आतंकवादियों को वित्त पोषण कर रहा है, आतंकवादियों को पैसे दे रहा है, मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा है, इस प्रकार की अगर कोई गतिविधि कर रहा है तो उसे रोकने का काम करती है और ऐसे देशों को ग्रे लिस्ट है, ब्लैक लिस्ट में इसमें शामिल करने का काम करता है। तो इसकी दो लिस्ट होती है, कौन कौन सी लिस्ट होती है? एक होती है ग्रे लिस्ट। ग्रे लिस्ट में क्या होता है, ऐसी कंट्री जो आतंकवादियों को पैसे देने के लिए उपयुक्त हो, जैसे पाकिस्तान में वहाँ पर आतंकवादियों की शरण देना आसान है, आतंकवादियों को फंडिंग की जाती है, मतलब फंडिंग की ग्राउंड वहाँ पर अवेलेबल है, वहाँ पर ईजिली ये सब किया जाता है, मनी लॉन्ड्रिंग भी वहाँ पर ईजी होती है, तो ऐसे देशों को रखा है, रखा जाता है ग्रे लिस्ट में। ग्रे लिस्ट में जो ईजी हो, जो ये सब चीज़ें वहाँ पर की जा सकती हो, उसे रखा जाता है ग्रे लिस्ट में। तो आज 22 देश है वो ग्रे लिस्ट में। और जब ब्लैक लिस्ट की बात करें तो ब्लैक लिस्ट में यानी काली सूची में ऐसे देश शामिल होते हैं जहाँ पर ये चीज़ें की जाती है, ये तो उपयुक्त है, वहाँ पर की जा सकती है और यहाँ पर की जाती है।
ग्रे लिस्ट वाले की जा सकती है और जो ब्लैक लिस्ट वाले वो की जा रही है, अभी देखा जा रहा है वहाँ पर एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं। तो ब्लैक लिस्ट में ओनली तीन देश है, नॉर्थ कोरिया है, इसको फर्क नहीं पड़ता है, म्यांमार है और ईरान है, ये तीनों है वो ब्लैक लिस्ट में। अगर किसी देश को ब्लैक लिस्ट में रखे तो इसके नुकसान क्या होता है? नुकसान यही है, एफडीआई नहीं आएगी, एफपीआई नहीं आएगी, आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, इनसे पैसे नहीं मिलेंगे, इनसे हेल्प नहीं मिलेगी, तो ये इसके नुकसान भी होते हैं। तो एफडीआई के बारे में देख लिया हमने और इसके बारे में देख लिया foreign action financial action task force के फोर्स के बारे में। फिर ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, ये क्वेश्चन भी आपको पता होना चाहिए। या फिर आईएलओ के बारे में ये रिवीजन है, ये जरूर पढ़ लेना। आईएलओ काफ़ी न्यूज़ में रहा इस बार। आईएलओ, फिर इसकी स्थापना कब हुई थी, हेडक्वार्टर जिनेवा में है, मूल इसकी ऑर्गेनाइजेशन क्या थी, ठीक है। हिस्ट्री उन्नीस सौ उन्नीस में इसकी स्थापना हुई थी। ट्राई पार्टी एक संरचना है जिसमें श्रमिक भी होते हैं, जो मतलब गवर्नमेंट है, वर्कर है, एम्प्लॉयर है, ये तीनों शामिल होते हैं। एक सौ सतासी इसके मेंबर है। कौन कौन सी रिपोर्ट जारी करता है, तो ये दोनों रिपोर्ट इसके द्वारा जारी की जाती है। World employment social outlook report, global wage report, ये रिपोर्ट इसके द्वारा जारी की जाती है, ठीक है। तो ये आईएलओ के बारे में कुछ चीज़ें थी, आपको पता होना चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, काफ़ी न्यूज़ में रहा है। तो ये पी वाई क्यूज है, ये भी देख लेना। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था और thank you, thank you very much for discussion. जुड़े रहिए हमसे, Telegram चैनल जरूर ज्वाइन करना, वहाँ पर आपको और भी पीडीएफ वगैरह और भी मटेरियल मिल जाएगा। तो thank you, thank you very much.